नमस्कार। हेलो डॉक्टर लाइव कार्यक्रम की इस कड़ी में आप सभी दर्शकों का एक बार पुनः स्वागत है। प्रिय दर्शकों, आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चर्चा करेंगे गॉल स्टोन्स के बारे में, यानी पित्त की थैली की पत्थरी के बारे में। और इसी विषय पर चर्चा और उसके समाधान को लेकर आज हमारे बीच सादर आमंत्रित हुए हैं इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान महाविद्यालय एवं चिकित्सालय के शल्य विभाग में बतौर आचार्य पद पर कार्यरत डॉक्टर पुनीत महाजन जी। डॉक्टर महाजन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में। पित्त की थैली की पत्थरी जो है, गॉल स्टोन्स, आप बोलते हैं ब्रेड एंड बटर, किसी भी शल्य चिकित्सा का जो ब्रेड एंड बटर है वो पित्त की थैली का जो पत्थरी है वो आप मानते हैं कि सबसे माइनर और बड़ी कॉमनेस्ट प्रॉब्लम है ये आज की डेट में। तो आपसे सबसे पहले ये जानना आवश्यक बन जाता है कि ये जो पित्त की थैली है ये कहाँ स्थित होती है हमारे शरीर में और इसके मुख्य जो इसके फंक्शंस हैं वो क्या चीज़ है।
नमस्कार डॉक्टर बेमल भारती, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए। और आज सबसे पहले शुरू करने से पहले मैं आज शिक्षक दिवस है, शायद मैं अपने सारे गुरुजनों का कोटि कोटि धन्यवाद करना चाहूँगा कि मुझे इस लायक बनाया कि आज मैं यहाँ आपके सामने समक्ष बैठा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका और धन्यवाद दर्शकों का भी जो हमें सुन रहे हैं। सो, जो आपने बताया कि पित्त की थैली एक ब्रेड एंड बटर जो बताया जाता है सर्जन के लिए, ऐसा नहीं है, बहुत सारे भी हैं, बट हाँ ये one of the commonest operations है जो किया जाता है, लोगों को पता है उसके बारे में क्योंकि ये है। सो गॉल ब्लैडर जो है वो हमारे शरीर में हमारे राइट साइड ऊपर एब्डोमेन में है, पेट में ऊपरले हिस्से में, पेट के बीच में डायफ्राम होता है, डायफ्राम से ऊपर हमारा लंग्स होंगे और उसके नीचे आपका एब्डोमेन होगा। तो राइट साइड आपके एब्डोमेन के नीचे डायफ्राम के लिवर होता है और लिवर के नीचे ये ऑर्गन गॉल ब्लैडर का होता है। सो गॉल ब्लैडर जो है मेनली काम इसका क्या है, क्या फंक्शन है कि ये जो आपकी जो फैट्स हैं उसको डाइजेशन में हेल्प करता है। बेसिक काम ये है, क्योंकि ये जो इनिशियल स्टेज में जो पित्त बनती है वो हमारे लिवर में पित्त बनती है और वो पित्त बन के जब वो नीचे जाती है वो आंत में सेकेंड पार्ट ऑफ डुओडेनम में निकलती है जाके, लेकिन हमेशा कॉन्टिन्यूसली नहीं निकलती, वो जाके पित्त पहले गॉल ब्लैडर में इकट्ठी हो जाती है। सो गॉल ब्लैडर बेसिकली एक रिजर्वायर है, रिजर्वायर है उसके लिए, बाइल के लिए, जो पित्त बोलते हैं बाइल के लिए रिजर्वायर है और उसको कॉन्सेंट्रेट करता है। सो, जब आप खाना खाते हैं उस उस टाइम पे बॉडी में कुछ हार्मोन्स निकलते हैं जो कि गॉल ब्लैडर को एक सिग्नल देते हैं कि हमने खाना खाया है और फैट्स खाए हैं, तो अब आप अपने आप को एम्प्टी करो और वो जो बाइल है उसको आंत में भेजो और उसकी डाइजेशन में करो। सो बेसिक फंक्शन इसका रिजर्वायर है और डाइजेशन में जो हेल्प करता है, ये मेन इसका फ़ंक्शन है।
आपका जो सफ़र है काफ़ी लंबा है, लगभग दो दशकों से ज़्यादा आप सर्जरी विभाग में बहुमूल्य सेवाएँ और ना जाने कितने आपने ऐसे एडवांस्ड और हाई रिस्क ऑपरेशंस किए हैं, सक्सेसफुल ऑपरेशन, इसके लिए आप बधाई के पात्र भी बनते हैं। आपका जो अनुभव है लगभग, जो मैं दो दशक की बात कर रहा हूँ, उस टाइम भी गॉल स्टोन्स जो थे वो काफ़ी कम नज़र आते थे और आज की डेट में इसका इंसिडेंस बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। क्या मानना है आपका, ये गॉल स्टोन्स क्यों आजकल सामने ज़्यादा जल्दी आ रहे हैं? पहले क्यों ये कम देखे जाते थे, पहले कम सर्जरियां होती थी इनकी, आजकल हर दूसरा या तीसरा व्यक्ति या किसी भी मेल हैं फीमेल हैं तो उनको अक्सर ये गॉल स्टोन की समस्या सामने देखने को मिलती है।
जी है, ज़रूर है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप वर्ल्ड वाइड इंस्टेंस देखें, ये जो गॉलस्टोन्स है ज़्यादा कॉमन अमेरिकन, नॉर्थ अमेरिकन में मोस्ट कॉमनेस्ट है, वहाँ 10 से 15 प्रतिशत इसकी जो इंसिडेंस है।
जी।
हिंदुस्तान के अगर इंडिया की बात करें, ओवरऑल प्रिवेलेंस हिंदुस्तान में 6 से 8 परसेंट है, कम है, ऐसा नहीं है कि हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, नंबर्स इसलिए ज़्यादा है।
जी।
सो ओवरऑल हमारे इंसिडेंस इंडिया में 6 से 8 परसेंट है, जिसमें से ज़्यादा इंसिडेंस फीमेल्स में होता है, 5 से 6 परसेंट फीमेल्स में और 1 से 2 परसेंट मेल्स में भी होता है। और अगर नॉर्थ और साउथ इंडिया की बात करें तो 88 परसेंट, 80 परसेंट नॉर्थ इंडिया में थोड़ा ज़्यादा है, साउथ इंडिया में अराउंड 60 परसेंट है। सो नॉर्थ इंडिया में थोड़ा सा ऐसा incidence compare to south India ज़्यादा है। और अगर हिमाचल की बात करें तो ये इंसिडेंस ऑलमोस्ट इतना ही है जो इंडिया में है जितना है। बट ये है कि जो हमें बहुत सालों से आप बोल रहे बीस दो दशकों से हम लगे हैं देखने, गॉल ब्लैडर की जो सर्जरी होती थी वो भी सबसे कॉमन सर्जरी होती है। अगर हमारा ऑपरेशन लिस्ट देखें तो हमारे अगर हमने 10 ऑपरेशन रखे होते हैं दिन में तो उसमें से 6 या 7 गॉल ब्लैडर के होते थे। आज के दिन में भी उतने ही है। बट ये है कि लोगों की जागरूकता बढ़ गई है अपने सेहत के बारे में, और एक अल्ट्रासाउंड जिसने रेवोल्यूशनाइज किया है, जो चीज़ है कि ये इसका डायग्नोसिस बहुत बढ़ गया है।
जी।
इंसिडेंस इसलिए भी बढ़ गया है, शायद इंसिडेंस उतना ही होगा अगर हम करें, बट डायग्नोसिस जो पता चलने की है वो बहुत है, क्योंकि आजकल छोटी सी छोटी बीमारी के लिए या कुछ है, सरकार ने हमें इतना फ़ायदा दिया है, छोटे छोटे अस्पतालों में भी अल्ट्रासाउंड मशीन है, लोग छोटी सी छोटी बीमारी के लिए भी अल्ट्रासाउंड करा लेते हैं। सो अल्ट्रासाउंड एक चीज़ है जिससे ये क्लियर कट पता चलता है, और अल्ट्रासाउंड इतना व्यापक फैला हुआ है कि लोग अल्ट्रासाउंड करा के आते हैं जिससे ये पता चल जाता है। और कई बार वो बीमारी कोई और होती है किसी दर्द के लिए, लेकिन गॉलस्टोन्स फिर भी पता चल जाते हैं, तो वो है। तो थोड़ा सा इंसिडेंस इस कारण हमें लगता है बढ़ गया, बट ओवरऑल इतना ही है, ऐसा ज़्यादा नहीं है।
तो लोगों की जो स्क्रीनिंग है वो ज़्यादा हो गई है और अवेयरनेस भी ज़्यादा हो गई है कि अपना जो अल्ट्रासाउंड है किसी और
स्क्रीनिंग हो गई है, हाँ जी, अवेयरनेस दोनों ही है, और हेल्थ फैसिलिटीज़ भी इतनी बढ़ गई है कि सब जगह अवेलेबल है, तो लोग जल्दी से जल्दी करा के आते हैं।
जी।
अक्सर जब हम बात करते हैं किसी भी बीमारी के लक्षणों की, तो अगर गॉल ब्लैडर के स्टोन्स की अगर हम बात करें, उस तरह में कई बार अक्सर देखा जाता है कि साइलेंट स्टोन, आप बोलते हैं कि कई बार कई अरसे से आपके गॉल ब्लैडर में स्टोन छुपा हुआ है और आपको कोई भी उसके द्वारा तकलीफ नहीं है।
जी जी। जी।
पर कई बार अक्सर जब कोइंसिडेंटल, जैसे आप बता रहे हैं कि किसी और चीज़ कराने आए थे और उसके बाद अल्ट्रासाउंड में पुष्टि हो गई, तो उसके बाद कईयों को तो साइकोलॉजिकल भी ये लगता है कि मेरे को एहसास है, दर्द का एहसास है।
हम्म। हाँ नहीं वो बिल्कुल ऐसा।
तो चलिए अगर इसके हम लक्षणों की बात करें तो किस तरह के जो कॉमनेस्ट लक्षण हैं वो किसी भी ग्रसित मरीज में देखे जा सकते हैं?
हम्म। जी बिल्कुल ठीक। जो सबसे कॉमनेस्ट जो लक्षण है गॉल ब्लैडर का, गॉल ब्लैडर स्टोन मैंने बोला 80 परसेंट ऑफ टाइम एसिम्टोमेटिक होते हैं। मैंने वही बोला साइलेंट स्टोन है, एसिम्टोमेटिक है नहीं पता, बट वो एसिम्टोमेटिक स्टोन्स भी जो परसेंट है लोगों की, उससे एक से दो परसेंट लोग हर साल उसमें सिम्टम्स में आएँगे।
जी।
जरूरी नहीं है कि उनको सिम्टम्स आए, उसमें से भी अगर दस लोग हैं तो एक या दो परसेंट लोगों को हर साल कोई सिम्टम आएँगे। और सिम्टम क्या है? मेन सिम्टम है पेन, दर्द। वो दर्द जो है वो टिपिकल जो गॉल ब्लैडर की दर्द है वो होती है आपके राइट साइड में, एब्डोमेन में, ऊपरले हिस्से में, राइट साइड में या सेंटर, आपकी जो छाती है उसके बिल्कुल नीचे उसकी होती है, और वो आपकी बैक की तरफ जाती है, राइट शोल्डर के नीचे की तरफ जाती है, राइट शोल्डर में भी जा सकती है, राइट साइड इधर भी जा सकती है। उसके साथ आपको उल्टी का मन, नोजिया होने का होता है, ये एक कॉमनेस्ट है जो सिम्टम आ सकता है। और ये जो पेन होती है ये अगर जो है स्पेशली स्टोन के कारण और स्टोन फंसने के कारण जो गॉल ब्लैडर की पेन होती है वो काफ़ी सीवियर कॉलिकी सी पेन होती है, और उसके साथ नोजिया और वॉमिटिंग भी होता है। तो कई बार वो स्टोन जो है जो गॉल ब्लैडर से बाहर पाइप आती है उसमें फंस जाता है, तो वो इस करके डिस्टेंड हो जाता है, पेन होती है, और शायद एक दो घंटे में वो डिस्टेंशन के कारण स्टोन वापस स्लिप हो जाता है, तो बाइल निकल जाता है, तो पेन सेटल हो जाती है। तो ये एक तो एक मेन लक्षण है पेन आपकी राइट साइड जो पीछे को जाएगी, नोजिया वॉमिटिंग साथ में। कईयों को जो होता है सिम्टम्स होते हैं क्योंकि डाइजेशन पूरी तरह मेनली होता है कि आपको ये बिल्कुल पेट में नाभि के ऊपर पेन होगी, पेन भी नहीं होती, डल सी एकिंग पेन होती है, जिसके कारण उनको थोड़ा सा खट्टा पानी मुंह में आना, खाना खाने के बाद पेट में फुलावट सी आ जानी, गोला सा बनना, जी मचलना, उल्टी को करना, डाइजेशन, ये थोड़े से नॉर्मल सिम्टम्स ये साथ में आ सकते हैं।
फ्लावर टाना।
पाँच से दस प्रतिशत पेशेंट को लेफ्ट साइड में भी थोड़ी पेन हो सकती है, बट ये है।
जी।
अब बट एक कॉम्प्लिकेशन जो है साथ में हो सकती हैं गॉल ब्लैडर के स्टोन्स की, वो है उसके कारण कुछ और सिम्टम्स होते हैं। कई बार ये स्टोन जो आपका है गॉल ब्लैडर से निकल के गॉल ब्लैडर के आगे पाइप में चल जाता है, जिसको हम कॉमन बाइल डक्ट कहते हैं, जिससे जो बाइल जो है जो ड्यूोडेनम में आता है। तो अगर गॉल ब्लैडर से स्लिप करके अगर उसमें चला जाए स्टोन, तो वो पेशेंट को पीलिया हो जाता है, जिसको हम जॉन्डिस बोलते हैं, उसके साथ भी मरीज आ सकता है।
जी।
तीसरा कई बार होता है कि ये जब गॉल ब्लैडर से स्टोन पास कर सीबीडी से भी पास करके आगे निकल जाता है तो वो पेनक्रियाज एक हमारी ग्रंथि होती है ग्लैंड में हमें, वो भी वहीं से उसकी भी जो डक्ट है वहीं पे खुलती है जहाँ से सीबीडी आती है। तो उसमें भी इन्फ्लेमेशन के आते जो सबसे एक खतरनाक जो कॉम्प्लिकेशन जो है गॉल ब्लैडर स्टोन्स की वो है गॉल स्टोन इंड्यूस्ड पेनक्रेटाइटिस, कि गॉल स्टोन्स की वजह से पेनक्रेटाइटिस हो जाता है।
जी।
और जो पेनक्रेटाइटिस है शायद आप भी जानते हैं बहुत ही खतरनाक बीमारी है, कई बार जानलेवा भी होती है।
जी।
तो वो इसमें नहीं है, वो रेयर है, बट ये हो सकती है।
जी।
कई बार ये स्टोन जो है गॉल ब्लैडर से आंत में डायरेक्टली भी चला जाता है फिस्टुला बनने से, और वो ऑब्स्ट्रक्शन भी कर सकता है। तो ये कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है, बट नॉर्मली इतनी सारी कॉम्प्लिकेशन नहीं होती, रेयर है कॉम्प्लिकेशन बट है ये। बट सिम्टम वाइज अगर आप देखें तो pain right side upper abdomen आपकी पीठ की तरफ जाएगी, नोजिया, वॉमिटिंग, उल्टी को मन, खट्टा पानी आना, ये नॉर्मली जो लोगों को में सिम्टम्स आते हैं।
अक्सर लोग ये भी कमेंट करते हैं कि भाई मोटापे के साथ साथ गैस पास होना, फ्लैचुलेंस, वो भी ज़्यादा देखा जाता
हाँ, वो फ्लैचुलेंस होती है, वो इसके साथ भी होती है कि वो मैंने बोला, और ख़ास तौर पे इसमें होती है आपका फैटी मील्स के साथ, जो भी आपका चर्बी जिसमें ज़्यादा हो या बटर या जितना भी है, ये फैटी मील्स के नॉर्मली कई बार होता है जो अक्यूट अटैक की पेन होती है, रात को कोई जैसे कोई शादी में गए, धाम खा ली, जो अच्छा खा लिया, तो बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों को खाने के बाद रात को पेन होती है क्योंकि वो एकदम गॉल ब्लैडर को होती, डिस्टेंड होता है, स्टोन फंसता है तो है।
जी। जी। जी जी। जी।
तो फैटी मील्स के साथ इसका ज़्यादा है, तो उसके साथ फ्लैचुलेंस जो ऊपर को डकार आते हैं, नीचे से गैस निकले, तो साथ में होता है, एसोसिएटेड वो होता है, बट डायरेक्टली उससे नहीं है।
तो चलिए, ये हमारा गॉल ब्लैडर है, इससे संबंधित कई भ्रांतियाँ हैं अभी भी हमारे जो दर्शक हैं उनकी वो भ्रांतियों को दूर करना बहुत ही ज़रूरी आवश्यक बन जाता है, क्योंकि ये भी देखा गया है कि जब किसी की गॉल ब्लैडर में स्टोन की पुष्टि होती है तो उसके जहन में उसके वो भ्रमित हो जाता है। अक्सर उसको लगता है कि मैं मुझे इसका विकल्प सर्जरी के रूप में नहीं लेना है, क्योंकि वो कई गॉल स्टोन को डिसॉल्व करने के किसी भी पद्धतियों में है, पर हमारे जो एलोपैथी है और जो इसमें भी बताते हैं कि आप कुछ एक ऐसी दवाएँ हैं कि जिससे कि आप उस गॉल स्टोन्स को एनलार्ज होने से रोक सकते हैं, उसको डिसॉल्व कर सकते हैं।
जी जी।
पर कई लोग ऐसा चांस ले लेते हैं कि नहीं, हमें इसका इलाज नहीं कराना। तो आपके मानने से, आपके अनुभव से, क्या अगर किसी को गॉल ब्लैडर में स्टोन्स की पुष्टि हो जाए तो क्या उसका एकमात्र विकल्प जो है वो सर्जरी के रूप में ही या कुछ और भी किया जा सकता है?
जी ठीक बोला आपने। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं जिनको ऐसा लगता है कि सर्जरी से शायद डर लगता है या कुछ है कि हमें नहीं कि और कोई है। ये शायद भ्रमित इसलिए होते हैं लोग कि दो चीज़ें हैं, एक गॉल ब्लैडर स्टोन है और एक किडनी स्टोन्स। लोग बहुत बार ये कंफ्यूज रहते हैं कि मेरी पित्त की थैली में है या किडनी में है।
किडनीज में।
वो लोगों को स्टोन पता होता है, कई बार ये भी नहीं पता होता कि किडनी में है या गॉल ब्लैडर में है। हाँ, किडनी स्टोन्स में ज़रूर है कि छोटे स्टोन्स जो है किडनी के, वो कुछ डाइटरी मॉडिफिकेशंस, पानी, दवाइयों के साथ निकल जाते हैं, बहुत छोटे वाले स्टोन। बट एक बिल्कुल क्लियर कट मैसेज है कि गॉल ब्लैडर के स्टोन्स दवाइयों से नहीं जाते हैं। देयर इज़ कोई ऐसी दवाई नहीं है कि हम गॉल ब्लैडर के स्टोन्स को डिसॉल्व करके निकाल सकें। हाँ, कुछ सिचुएशंस है, बहुत कम सिचुएशंस है जिसमें हम बोलते हैं कि गॉल ब्लैडर में अभी शुरू होती है, जो एक रेत की तरह होती है, स्लज बोलते हैं गॉल ब्लैडर का, या बहुत छोटी पथरी दो से तीन मिलीमीटर, चार मिलीमीटर एक सिंगल पथरी बनी है, तो वो वाले हैं। और वो भी खास तौर पे एक स्टोन्स होते हैं। स्टोन्स अगर हम गॉल ब्लैडर का अगर आप देखें तो तीन तरह के स्टोन्स बनते हैं गॉल ब्लैडर में। एक होते हैं कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स, जो कि कॉमनेस्ट है कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स। एक मिक्स स्टोन्स होते हैं कि उसमें पचास से साठ परसेंट कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है और बाकी कैल्शियम बिलिरुबिनेट होते हैं। और एक होते हैं पिगमेंट स्टोन्स। पिगमेंट स्टोन्स जल्दी पाए जाते हैं कईयों में, जो कुछ बीमारियां, एक हीमोलिटिक एनीमियाज होते हैं, सिकल सेल एनीमिया, हेरिडिटी, जिसमें बिलीरुबिन ज़्यादा बनता है, तो वो स्टोन्स भी होते हैं, तो वो दवाइयों से नहीं, वो कर सकते हैं, दवाइयों से नहीं जाते। तो जो कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स है, छोटे वाले कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स है जिसमें स्लज है, उसमें कुछ दवाइयां हैं जो कि उसको शायद बढ़ने से या कम कर देंगी। जो एक होती है अर्सिडोकोलिक एसिड करके दवाई है, जिसको खाने से कई बार वो डिसॉल्व क्या कम हो जाती है, नहीं दिखती है। बट प्रॉब्लम ये है कि वो गॉल ब्लैडर जो है, इसमें एक बार स्टोन बन गया तो इसका मतलब कि वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है कि उसमें कोलेस्ट्रॉल आपका ज़्यादा आ रहा है, आपके शरीर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, कोलेस्ट्रॉल से ज़्यादा है या बिलीरुबिन ज़्यादा है, या उनकी कॉम्बिनेशन में कोई एंजाइम्स होते हैं जो उनको कोलेस्ट्रॉल को डिसॉल्व रखते हैं उसके अंदर, वो अगर गड़बड़ हो जाए तो फिर आपका तो एक डिजीज़ गॉल ब्लैडर है। और एक और कारण होता है गॉल ब्लैडर स्टोन बनने का कि वो एम्प्टी नहीं हो पाता ठीक तरह से, क्योंकि अगर कोई चीज़ उसके अंदर है, पानी का जैसे बाइल है, वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं, वो निकले नहीं, तो फिर वो चांसेस है कहीं भी कोई जैसे नाली में पानी खड़ा रहे तो गंद फंस जाता है, तो गॉल ब्लैडर में भी यही है कि अगर उसका कॉन्ट्रैक्टेबिलिटी नहीं रहे तो उसमें फिर फंसने के स्टोन्स होते हैं। तो वो वाले तीनों कारण तो गॉल ब्लैडर में स्टोन इसी कारण से बनते कि इनमें कोई दिक्कत है। तो ये तीनों चीज़ों के लिए आपको सर्जरी की ज़रूरत है। कुछ सिचुएशन में बड़ी रेयर में या कोई बहुत ही बीमार है, सर्जरी नहीं टॉलरेट कर सकता तो उनको कोई दवाई दे के छोटे में, बहुत छोटे दो तीन चार मिलीमीटर के स्टोन है या रेत की तरह है, उसमें शायद ये पीने के जो खाने की दवाई होती है ये दे के कर सकते हैं, जो हमारी पद्धति में। बाकी पद्धतियों में जैसे होगा तो उनके लिए हमें जैसे बोल रहा है वो होंगी, बट हमारी पद्धति में वो अर्सिडोकोलिक एसिड एक दवाई है जिसके कारण शायद स्टोन्स डिजॉल्व हो जाए, बट वो दोबारा से बन जाएँगे।
चलिए, अगर प्राइमरी प्रिवेंशन की बात करते हैं तो जैसे किसी भी बीमारी, जितनी भी बीमारियाँ हैं, आप बोलते हैं कि अगर आप ये परहेज करेंगे, आप ऐसा अपना जीवन शैली और ऐसा लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करेंगे तो भविष्य में आपको इस बीमारी से निजात मिलेगी। तो अगर हम गॉल ब्लैडर के संदर्भ में बात करें तो किस तरह का लाइफस्टाइल और किस तरह का खान पान रिकमेंड करते हैं जो भविष्य में आप इस बीमारी से अपने शरीर को बचा सकें?
डॉक्टर बिमल खान है, लाइफस्टाइल तो हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, सिंपल एज दैट. कोई ऐसा नहीं है कि रेगुलर डाइट होनी चाहिए, रेगुलर नॉर्मल मील्स होनी चाहिए। कोई कोई भी चीज़ एक्सेस में ख़राब करती है, लेकिन इसके लिए ख़ास तौर पे जो है, जो हमारे को गॉल स्टोन्स के लिए जो बोलते हैं ज़्यादा घी, घी तली चीज़ें जो है, फैट चिकनाई जो है, फैट्स है, fats is one of the, क्योंकि उससे कोलेस्ट्रॉल बनता है, कोलेस्ट्रॉल।
चिकनाई वाली चीज़ें, फैट वाली
और अगर आपकी जेनेटिक है, गॉलस्टोन जेनेटिक भी आपको कोई जेनेटिक में जिनके गॉलस्टोन्स है फैमिली में उनमें है, क्योंकि उनके जेनेटिक मेकअप भी है, तो उसमें मुश्किल है बचना। बट अगर आप अच्छा लाइफस्टाइल जिएंगे, खाना ठीक से से खाएंगे, मैंने बोला गॉल ब्लैडर जैसे है ना, एम्प्टी भी होता रहना चाहिए। जैसे लोग फास्टिंग बहुत करते हैं, वो भी ठीक है हमारे हिंदू पद्धति में, बट फास्टिंग भी ज़्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, इससे बाइल भरता रहेगा, इकट्ठा होता रहेगा।
जी,
सो हम मना करते हैं कि जो भी गॉल ब्लैडर के स्टोन्स के पेशेंट है, थोड़ा खाएं और ठीक टाइम पे खाएं, क्योंकि इस हाँ उसी लाइफस्टाइल को बढ़े, मतलब कि क्योंकि लोगों में आजकल टाइम नहीं है, सुबह एक बार खा के निकलते हैं, फिर रात को खाते हैं, तो वो नहीं होना चाहिए ब्रेकफास्ट और लंच।
और जो नहीं भी हैं वो भी अपनी इस इस लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करें, इंटरमिटेंट फास्टिंग जी,
तो अपना रेगुलर मील्स ठीक टाइम पे खाएं और हेल्दी बैलेंस्ड डाइट खाएं, एक्सेस कुछ भी ना करें। ऑब्वियसली घी तली चीज़ें ये तो अवॉइड करें, फैट्स जितने भी हो सके, अनसैचुरेटेड फैट फैट्स होते हैं, बहुत सारी शुगर्स, रिफाइंड शुगर्स, वो भी आपका कन्वर्ट होती है, वो नहीं होनी चाहिए। अल्कोहल और स्मोकिंग जो कि जनरली सब बीमारियों का बोला जाता है वो है, उनको डायरेक्टली कैफीन ये सारी लिंक नहीं है। हाँ, एक्सेसिव अल्कोहल स्मोकिंग मैंने बोला वो कोई डायरेक्टली स्टोन्स नहीं करती है, बट शुड बी अवॉइडेड, क्योंकि आप अगर अल्कोहल लेंगे साथ में ज़्यादा कोई फ्राइड भी हो जाता है, जैसे स्नैक्स लेते हैं, कुछ लेते हैं, स्मोकिंग, तो आपकी वो मोर्टेलिटी सबकी कम होती है, तो वो सारा वो है। अच्छा खाना खाने के लिए नट्स बोलते हैं, जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं, नट्स ज़रूर लेने चाहिए। खूब सारी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, फाइबर, ये सब होगा तो उससे आप बच सकते हैं। हंड्रेड परसेंट तो नहीं है, बट ये सब आइडियल बॉडी वेट है, ओबेसिटी है।
आइडल बॉडी वेट है, ओबेसिटी, मोटापे से।
दूसरा एक तो ओबेसिटी ज़्यादा नहीं होता है। दूसरा आजकल मैंने बहुत ट्रेंड देखा है कि लोगों में जो क्रैश डाइट्स करते हैं वेट लॉस करने के लिए, वो एक कारण है गॉलस्टोन्स बनने का, क्योंकि आप सडनली वेट लॉस करते हैं तो फैट जो है निकल के जो लिवर है आपका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बना के एक्सक्रीट करती है।
जी। जी जी,
सो ये क्रैश डाइट्स और सडन वेट लॉस भी वन ऑफ द फैक्टर्स है फॉर गॉल स्टोन्स बनने का, तो वो भी आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि आजकल काफ़ी लोगों को है कि वेट कम करना है और क्रैश डाइट्स और डिफरेंट करते हैं, तो वो अवॉइड करें।
जी जी जी। तो चलिए, कितनी महत्वपूर्ण आपने जानकारी हमारे दर्शकों से साझा की, क्योंकि अक्सर ये कई बार देखा गया कि कई जो मोटापे से ग्रसित है वो एकदम चाहता है कि मेरा वजन एकदम ही कुछ एक महीनों में 10-12 किलो से नीचे कम हो जाए, तो उसके लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग है या कुछ खान पान में तब्दीलियां हैं।
नहीं वो हाँ वो बिल्कुल बिल्कुल उसमें बहुत चांसेस है। हाँ वो उसमें है, उसमें चांसेस हैं जी, आपका बहुत क्रैश डाइट करके एकदम वेट लॉस होगा, सडन वेट लॉस, तो उसमें स्टोन्स बनने के बहुत चांसेस होते हैं।
जी जी। आजकल सर एक चीज और भी देखी गई कि पहले हम बोलते थे फोर एफ कि 40 साल से बाद उस एफ में कि फोर्टीज के अबव,
हाँ जी, fat fertile female fair of forty जल्दी
अब ये 40 का कंसेप्ट भी खत्म होकर अब देखा गया कि बच्चों में भी इस तरह की स्टोन्स की डेवलपमेंट की पुष्टि की जा रही है।
जी हम
तो क्या मानना आपका, ये भी सब उसी से संबंधित है, डाइट से और लाइफस्टाइल से?
बिल्कुल बिल्कुल जी। ये शायद लाइफस्टाइल इसके बारे में शोध हो रही है, जेनेटिक्स है या कुछ है, क्योंकि अभी तक अभी हमें याद है पिछले दो हफ्ते पहले हम आ, हमारे पीडियाट्रिक सर्जरी डिपार्टमेंट में उन्होंने ढाई साल के बच्चे का ऑपरेशन किया है जो गॉल स्टोन्स थे। उससे पहले हमने भी अपने उसमें पाँच साल सात साल के बच्चों के रेयर है बट आ रहे हैं हमारे पास। तो वही मैंने बोला शायद वो इंसिडेंस बढ़ गया, क्योंकि पहले बच्चों में पेट दर्द क्या लगता था कि यार छोटी मोटी बीमारी होगी, कई बार अल्ट्रासाउंड नहीं भी होता था। आजकल वो अल्ट्रासाउंड भी हो रहा है और उसके कारण पिकअप भी हो रहा है। तो अभी वो शोध काफ़ी करने की ज़रूरत है कि बच्चों में क्यों हो रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली वो थोड़ा जेनेटिक होगा या कोई उनकी जो गॉल ब्लैडर बाइल डक्ट और वो खुलने में ना कुछ प्रॉब्लम, उनकी एक एनाटमी होती है, अगर उस एनाटमी वेरिएशन तो बाइल रुकने से भी ये होता है, तो वो शोध चल रहा है, वो भी है। बट हाँ डेफिनेटली यंग एज बहुत, हम 20-25 साल, एक 40 साल के बाद वाला जो पीरियड है वो काफ़ी ख़त्म हो गया। अब अर्ली यंग एज में हमें काफ़ी मिल रहे हैं।
एक और बहुत महत्वपूर्ण जो प्रश्न आपसे हम करना चाहेंगे, कई बार ये भ्रांतियां हैं कि जो अगर ऑपरेशन करवाना है, कब करवाना है और कौन से तरीके का ऑपरेशन कराना है, क्योंकि जो आप पुराना जो कन्वेंशनल है जिसमें छोटा चीरा जो आप लगाते हैं और फिर एक लेप्रोस्कोपिक जो आपकी एक नई एडवांसमेंट है जो आप लेप्रोस्कोपिक एडवाइस करते हैं, तो आपके अनुभव से क्या ये दोनों ही बराबर के ऑपरेशन है या किसको प्राथमिकता देना आवश्यक बन जाता है?
हाँ। जी। नहीं, अब तो जो है एक तो अब बहुत क्लियर कट है वर्ल्ड वाइड के laparoscopic cholecystectomy is the gold standard. So दूरबीन से, लेप्रोस्कोपिक मींस उसका मतलब है कि दूरबीन से ऑपरेशन हो रहा है। लोग उसको शायद लेजर लीजर भी कई बार बोलते हैं कि लेजर से निकालेंगे कुछ करेंगे, तो लेजर नहीं है, वो लेप्रोस्कोपिक है, दूरबीन डाली जाती है, चार छोटे छेद बनाए जाते हैं पेट में, उसमें इंस्ट्रूमेंट्स डाले जाते हैं और उसके थ्रू है।
जी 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 जी
तो ये गॉल ब्लैडर के लिए ये गोल्ड स्टैंडर्ड है। अब बहुत rarely 99% cases world wide laparoscopic होते हैं। हाँ, एक परसेंट केसेस में हमें ओपन करना पड़ता है। ओपन के लिए कुछ है कि कई बार उस गॉल ब्लैडर के साथ साथ हमें उसमें शक है कि वो कैंसर है।
जी।
कई बार गॉल ब्लैडर के स्टोन्स के साथ साथ कैंसर बहुत एसोसिएटेड है।
वो कैंसर क्यों हुआ है, गॉल ब्लैडर थिकंड है, कुछ है, अगर हमें अल्ट्रासाउंड पे ऐसा लगे, सीटी पे हमें शक हो, तो हम जनरली फिर ओपन करते हैं, क्योंकि वो बड़ा ऑपरेशन होता है, गॉल ब्लैडर के साथ लिवर और उसका भी निकालना पड़ता है, तो वो है। दूसरा कंडीशन है कि आपकी पहले ही ऑपरेशन हुआ पेट के बहुत सारे, तो उसमें दूरबीन डालने में हमें थोड़ी मुश्किल होती है, तो उस कारण में भी कई बार हम ओपन करते हैं, अदरवाइज लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी है। दूसरा एक शायद लोगों में पहले भ्रम था कि वो ओपन कराना चाहते हैं क्योंकि शायद गॉल ब्लैडर छोड़ देते हैं अंदर या स्टोन नहीं निकालते, ऐसा कुछ नहीं है। जैसा लेप्रोस्कोपी में होता है, जैसा ओपन में होता है, वैसे ही लेप्रोस्कोपी में गॉल ब्लैडर और स्टोन्स दोनों बाहर निकालते हैं।
आखिरी प्रश्न आपसे, आफ्टर सर्जरी किस तरह की परहेज और प्रिकॉशन लेना जरूरी है?
सर्जरी के बाद सबसे ज़रूरी आदमी को है कि एक तो हेल्दी लाइफस्टाइल जिए, खाना जो है थोड़ा खाए और समय पे खाए, दिन में चाहे चार बार, क्योंकि आंत में बाइल अब डायरेक्टली आ रहा होता है क्योंकि गॉल ब्लैडर नहीं है, तो कई बार वो आपको गैस्ट्रिक करता है, तो थोड़ा खाना और टाइम से एक टाइम में दिन में या तीन या चार चार बार कम से कम ज़रूर खाएं।
जी। तो डॉक्टर साहब, समय का अभाव है, आज आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे दर्शकों से साझा कर उन्हें लाभान्वित किया। मैं तमाम दर्शकों की ओर से आपका धन्यवाद करता हूं। तो दर्शकों, ये थे प्रोफेसर पुनीत महाजन जी, जो कि एक सफल शल्य चिकित्सक के रूप में इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान महाविद्यालय में 18 वर्षों से ज़्यादा कार्यरत हैं। इनके दिए हुए संदेश और इनकी दी हुई जानकारी से उम्मीद करते हैं आप ज़रूर लाभान्वित हुए होंगे। अगली बार हम फिर मुलाकात करेंगे एक नई समस्या और एक नए विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।